नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो RO/ARO exam जो 5 दिसंबर को निर्धारित किया गया है, उसी के परिप्रेक्ष्य में ये समान अध्ययन का वीडियो अपलोड होगा और चैप्टर का नाम है जनसंख्या एवं नगरीकरण। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। और वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो ये समान अध्ययन का पेपर है, सेम वैसे ही आपको क्वेश्चन, संभावित क्वेश्चन इसमें कलेक्शन किया गया है जो एग्जाम में आने की संभावना है RO/ARO के। हाँ, इसका हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट भी बना हुआ है RO/ARO का, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो इससे पिछले जो पेपर हुआ है 2016 2017 का, जीएस का या हिंदी का, वो सब पेपर इससे प्लेलिस्ट में अपलोड है, तो उसको भी देखना चाहें तो प्लेलिस्ट पर लिंक करके जा सकते हैं देखने के लिए। और आपको RO/ARO से संबंधित जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, इसमें सुमेलित करने के लिए जनसंख्या और नगरीकरण से ये है दिया। इसमें एक तरफ नगर का नाम दिया है, एक तरफ जो है कार्य का प्रकार दिया है। तो नगर नई दिल्ली, तो नई दिल्ली का कार्य क्या है? प्रशासनिक है। रोम का कार्य क्या है? सांस्कृतिक है। दुर्गापुर का ये औद्योगिक से संबंधित है। मसूरी ये स्वास्थ्य शहर, रिसोर्ट शहर के नाम से जाना जाता है। यानी कि इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिएगा, विश्व जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले निम्न में से कौन से कारक हैं? तो विश्व जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले निम्न में से कौन से कारक हैं, ये पूछा जा रहा है। दिया है कृषि योग्य भूमि और जल की उपलब्धता, बी ऑप्शन दिया है सभ्यता की अवस्था, और सी दिया है स्थानों की सुलभता तथा राष्ट्रीय सीमाओं के अवरोध, और डी दिया है उपयुक्त सभी। तो विश्व जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक इसमें सभी हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 3 है, मानव को प्रभावित करने वाले कारकों में से कौन सा कारण अधिक प्रभावशाली है? तो मानव को प्रभावित करने वाले कारकों में से कौन सा कारण सबसे अधिक प्रभावशाली पूछ रहा है। मिट्टी है या खनिज पदार्थ है या स्थलाकृति है या जलवायु है। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसमें जलवायु है। यानी कि मानव के जो स्वास्थ्य है, निवास है, क्रियाओं को प्रभावित करने वाले कारकों में जलवायु जो है सबसे ऊपर है, यानी सर्वोपरि होता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, किसने कहा है कि अनुकूलतम जनसंख्या वह है जो प्रति व्यक्ति अधिकतम आय प्रदान करती है? किसने कहा ये पूछा जा रहा है इसमें। दिया है माल्थस, सिजविक, एडवर्ड विट या डाल्टन। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी इसमें डाल्टन। क्वेश्चन नंबर पांच है, विश्व के कुल क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत भाग लगभग निर्जन है? विश्व के क्षेत्रफल में लगभग कितना प्रतिशत भाग जो है निर्जन है ये पूछ रहा है। बाईस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत या चौवालीस प्रतिशत या पचपन प्रतिशत। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी तैंतीस प्रतिशत। यानी विश्व का लगभग एक तिहाई यानी तैंतीस प्रतिशत जो भाग है शीत एवं शुष्कता के कारण मानव अधिवास के लिए अनुपयुक्त है। निर्जन का यही अर्थ होगा अनुपयुक्त। तो तैंतीस परसेंट जो है भूमि अनुपयुक्त है मानव के लिए। क्वेश्चन नंबर छह पर आते हैं। दिया है जनसंख्या का क्रियात्मक घनत्व किनके बीच का अनुपात होता है? जनसंख्या का क्रियात्मक घनत्व किनके बीच का अनुपात होता है? दिया है कुल जनसंख्या एवं कुल क्षेत्रफल के, या कुल ग्रामीण जनसंख्या एवं कुल ग्रामीण क्षेत्रफल के, या कुल जनसंख्या एवं कुल कृषि क्षेत्र के, या कुल शहरी जनसंख्या एवं कुल शहरी क्षेत्र के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, कुल जनसंख्या एवं कुल शहरी क्षेत्र के। क्वेश्चन नंबर सात है, जनसंख्या के सिद्धांतों पर एक निबंध द्वारा लिखा गया, यानी किसके द्वारा लिखा गया है जनसंख्या के सिद्धांतों पर एक निबंध? दिया है इसमें Marx, Malthus, Adam Smith, Ricardo. इसका राइट आंसर हो जाएगा माल्थस। बी इसका राइट आंसर हो जा होगा माल्थस। इनका पूरा नाम है Thomas Robert Malthus. Question number आठ है, जननांकी संक्रमण है। जननांकी संक्रमण है, क्या है जननांकी संक्रमण? ऑप्शन देखिए दिया है जनसंख्या के नैसर्गिक वृद्धि और प्रवास दर का अंतर। बी दिया है जन्म दर और मृत्यु दर में समय के साथ होने वाला परिवर्तन। सी दिया है सांस्कृतिक परिवर्तन से संबंधित सिद्धांत, या डी दिया है जन्म दर में परिवर्तन। तो जननांकी संक्रमण क्या है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा इसमें जन्म दर और मृत्यु दर में समय के साथ होने वाला परिवर्तन को जो है जननांकी संक्रमण कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ है, जनसंख्या विस्फोट संबंधित है। तो जनसंख्या विस्फोट किससे संबंधित है? दिया है उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर।
बी दिया है उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर, सी दिया है निम्न जन्म दर और उच्च मृत्यु दर, और डी दिया है इसमें निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर। तो जनसंख्या विस्फोट किससे संबंधित है? तो ये है एक नंबर, इसमें ये वाला सही होगा, उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर, यानी जन्म दर ज्यादा है और मृत्यु दर कम है, इसी को जो है जनसंख्या विस्फोट संबंधित है। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से जनसांख्यिकी संक्रमण की कौन सी अवस्था अल्प विकास की अवस्था को दर्शाती है? तो अल्प विकास की अवस्था को दर्शाती है कौन सी अवस्था है? दिया स्थिर, उच्च स्थिर अवस्था या प्रारंभिक बढ़ती हुई अवस्था या देर से बढ़ती हुई अवस्था या निम्न स्थिर अवस्था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, उच्च स्थिर अवस्था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किस एक में जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम है? उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या यूरोप। तो जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम है महाद्वीपों में से, तो वह है यूरोप में। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, किसमें है? यूरोप में। क्वेश्चन नंबर बारह है, बीसवीं सदी के दौरान जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि दर देखी गई। तो सर्वाधिक वृद्धि दर देखी गई ये पूछा जा रहा है कहां पर? अफ्रीका में या लैटिन अमेरिका या एशिया या ओसेनिया में। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, एशिया में। यानी बीसवीं सदी में सदी के दौरान जो है जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि दर कहाँ देखी गई? एशिया में देखी गई। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अफ्रीका के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें सर्वोच्च जन्म दर है? अफ्रीका के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें सर्वोच्च जन्म दर है? दिया है मध्य अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीका, उत्तरी अफ्रीका या दक्षिण अफ्रीका। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए, मध्य अफ्रीका में। तो मध्य अफ्रीका में सर्वोच्च जन्म दर है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, एकरमैन द्वारा विश्व के जनसंख्या संसाधन प्रदेशों के विभाजन की श्रेणी में आता है भारतवर्ष। दिया है संयुक्त राज्य अमेरिका प्रकार की श्रेणी में या यूरोपीय देशों की श्रेणी में या ब्राजीलियन देशों की श्रेणी में या मिस्र प्रकार की श्रेणी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी, मिस्र प्रकार की श्रेणी में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्न में से क्या यूरोपीय जनसंख्या की दुविधा नहीं है? दिया है वृद्ध जनसंख्या का अधिक प्रतिशत या अवयस्क जनसंख्या का अधिक प्रतिशत या अधिक जन्म दर या कम जन्म दर। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, अधिक जन्म दर जो है यूरोपीय जनसंख्या की दुविधा नहीं है।
क्वेश्चन नंबर 16 है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है किसमें? बांग्लादेश में, भारत में, पाकिस्तान में या श्रीलंका में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, बांग्लादेश में। क्वेश्चन नंबर 17 है, निम्न में से जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है। दिया है बांग्लादेश, सिंगापुर, मिस्र या भारत। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी, सिंगापुर। पिछला जो ऑप्शन था उसमें सिंगापुर नहीं था ना, तो सिंगापुर हो जाता। दूसरे नंबर पर बांग्लादेश आ गया है, यहाँ बांग्लादेश भी दिया है इसलिए यहाँ पर सिंगापुर होगा। और पहले जो क्वेश्चन था 16 नंबर उसमें बांग्लादेश सॉरी सिंगापुर नहीं था, तो सिंगापुर आंसर होता। क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा, दिया है छोटे द्वीपों एवं एकाकी नगर राष्ट्रों को छोड़कर विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश है। जापान, बांग्लादेश, चीन या फ्रांस। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी, बांग्लादेश। बांग्लादेश इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, विश्व में कितने देशों की जनसंख्या 10 करोड़ से अधिक है? तो कितने ऐसे देश हैं विश्व में जिनकी जनसंख्या 10 करोड़ से अधिक है? तो वैसे देश कितने हैं? 13। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, 13 है। कौन कौन है? तो इसमें आपका चीन, Bharat, America, Indonesia, Pakistan, Brazil, Nigeria, Bangladesh, रूसी संघ, जापान, मैक्सिको, इथोपिया, फिलीपींस। ये 13 देश हैं जिनकी जनसंख्या 10 करोड़ से अधिक है। क्वेश्चन नंबर बारह सॉरी बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा कुल जनसंख्या एवं कृषि क्षेत्र का अनुपात प्रदर्शित करता है? दिया है कृषि घनत्व, आर्थिक घनत्व, कायिक घनत्व या पोषण घनत्व। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इसमें कायिक घनत्व। क्वेश्चन नंबर 21 है, दिया है वर्ष 2014 के आकलनों के अनुसार विश्व की कितने प्रतिशत जनसंख्या अफ्रीका में निवास करती थी? दिया दस प्रतिशत, बारह प्रतिशत, चौदह प्रतिशत या सोलह प्रतिशत। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सोलह प्रतिशत। दो हज़ार चौदह का आंकड़ा पूछ रहा है इसमें। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिएगा, विश्व में जनसंख्या की दृष्टि से भारत का चीन के पश्चात द्वितीय स्थान है, तृतीय स्थान किस देश का है? तीसरा स्थान पूछा है। दिया रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राजील, कनाडा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका। क्वेश्चन नंबर तेईस है, चीन में विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग निवासित है?
बाईस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत या चौबीस प्रतिशत। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी इसमें इक्कीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व के चार बृहत्तम नगरों के सही जनसंख्या अनुक्रम के हास्य क्रम को प्रदर्शित करता है? तो कौन इसे प्रदर्शित करता है ये पूछा जा रहा है इसमें। देखिए ऑप्शन दिया Tokyo, Delhi, Shanghai, Mumbai, Tokyo, Shanghai, Delhi, Mumbai, या Tokyo, Delhi, Mumbai, Shanghai, Delhi, Mumbai, Tokyo, Shanghai. क्रम से बताना है हास्य क्रम, बृहत्तम नगरों की जनसंख्या अनुक्रम। तो इसमें राइट आंसर ए वाला सही होगा, टोक्यो, इसके बाद दिल्ली, इसके बाद शंघाई, इसके बाद मुंबई। तो चौबीस का ए राइट आंसर हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, नगरीय गांव प्रायः पाए जाते हैं। तो नगरीय गांव प्रायः पाए जाते हैं कहाँ पर? भारत में, चीन में, यूएसए में या श्रीलंका में। तो नगरीय गांव प्रायः पाए जाते हैं ये यूएसए में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।